हेलो एवरीवन, चलिए आज बनाते हैं एकदम से सुपर टेस्टी, सुपर सॉफ्ट, बहुत बहुत यमी एकदम से नाश्ते की recipe मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। जब कुछ अलग और टेस्टी सा खाने का मन करे तो इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। बनाना भी बहुत आसान है और बहुत टेस्टी बन करके तैयार होता है, बच्चे भी बड़ी पसंद से खाएंगे। तो एक बार इस तरह से ज़रूर ट्राई करिएगा। देखिए कितना ज़्यादा सुपर टेस्टी ये बन करके तैयार हुआ है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे कि यहाँ पर मैंने ले ली है आलू। तो आलू को, ये उबला हुआ आलू है, तो इसको क्या करना है कि आलू को हमें अच्छे से कद्दूकस कर लेना है। तो आप चाहें तो हाथों से मैश कर सकते हैं, लेकिन इस तरह से कद्दूकस करने से क्या होगा कि इसमें गुठली नहीं पड़ता है और आसानी से ये पूरा मैश हो जाता है। तो मैंने यहाँ पर दो उबले हुए आलू मैंने यहाँ पर ली है, तो ये बड़े साइज़ के आलू हैं। तो इस तरह से क्या करेंगे, आलू को हमें अच्छे से कद्दूकस कर लेना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर आलू को कद्दूकस कर ली है। इसके बाद जो है इसमें डालना है हमें प्याज। तो यहाँ पर दो से तीन बड़े चम्मच कटा हुआ प्याज डाल देंगे। चार चम्मच इसमें कैप्सिकम को काट करके इसमें डाल देना है। और यहाँ पर मैंने एक गाजर को कद्दूकस करके डाल दी है। और इसमें चार से पाँच चम्मच यहाँ पर बारीक कटा हुआ पत्ता गोभी है, हरी मिर्च डालेंगे और धनिया पत्ता डाल देंगे इसमें। इसके बाद जो है इसमें डालना है स्वाद अनुसार नमक और यहाँ पर राई, जीरा और करी पत्ता का इसमें तड़का लगा लेंगे। तड़का लगाने से बहुत बढ़िया सा टेस्ट आ जाता है इसमें। इसके बाद जो है लाल मिर्च पाउडर, काली मिर्च पाउडर डालेंगे। थोड़ा सा भुने हुए जीरे का पाउडर है इसमें डाल देना है। सारी चीज़ों को क्या करेंगे, हाथों से हमें अच्छे से मिला लेना है, जिससे कि सारी चीज़ें जो है अच्छे से मिक्स हो जाए। इसके बाद जो है इस तरह से हाथों में क्या करेंगे, थोड़ा सा तेल लगा लेंगे, जिससे कि हाथों में चिपकेगा नहीं। और इस तरह से हमें छोटा-छोटा इसका बॉल्स बना करके तैयार कर लेना है। देखिए कितना आसानी से ये बन चुका है। इसके बाद जो है मैंने यहाँ पर उबला हुआ यहाँ पर मैंने नूडल्स ले ली है। तो देखिए नूडल्स को क्या करेंगे, इस तरह से हमें चारों तरफ ये बॉल्स के चारों तरफ अच्छे से लगा लेना है। इसको नूडल्स या फिर चाउमीन भी बोलते हैं। तो इस तरह से चारों तरफ बस हमें अच्छे से इसको कवर कर देना है। देखिए कितना बढ़िया से ये चिपक जाता है, पूरा आसानी से ये हो जाता है। तो इसी तरह से हमें सारे बॉल्स को बना करके और तैयार कर लेना है। इसके बाद जो है यहाँ पर मैंने कढ़ाई में रख दिए तेल गर्म होने के लिए, और तेल जैसे ही गर्म हो जाए इसमें एक एक करके ये सारे बॉल्स को हमें डाल देना है। तो इस तरह से लो फ्लेम पे इसको अच्छे से पकाना है। इसको मतलब फ्राई करने में थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए क्या करें कि थोड़ा मतलब इसको लो फ्लेम पे अच्छे से इसको पकाएं, जल्दबाजी ना करें। तो इस तरह से अलट पलट करके हमें इसको अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो देखिए कितना प्यारा सा ये कलर आ गया है। फ्राई करने से एकदम से ये क्रिस्पी बन करके तैयार हो जाता है। तो ये फ्राई हो चुका है। तो इसको क्या करेंगे, प्लेट में हमें निकाल लेना है और इसी तरह से जितने सारे बचा हुआ है सबको इसी तरह से हमें फ्राई कर लेना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर सारी चीज़ें अच्छे से मतलब सारे बॉल्स को अच्छे से मैंने फ्राई कर ली हैं। देखिए तो इस तरह से फ्राई करने के बाद चाहें तो आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं या फिर इसको और भी चटपटा बनाने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पर पैन गर्म होने के लिए रख देंगे और पैन में क्या करेंगे, डाल देंगे यहाँ पर दो से तीन चम्मच सरसों तेल डालेंगे, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ लहसुन और अदरक डाल देंगे। इसके बाद जो है इन सबको अच्छे से हमें क्या करना है कि भून लेना है बढ़िया सा कलर चेंज होने तक। तो इस तरह से देखिए भून चुका है। तो इसमें क्या करेंगे, दो से तीन चम्मच टोमेटो केचप, थोड़ा सा यहाँ पर मतलब दो चम्मच सोया सॉस जो है इसमें डाल देंगे और दो बड़े चम्मच यहाँ पर ग्रीन चिली सॉस है, मैंने यहाँ इसको घर में ही बनाई हुई है। तो इस तरह से इसमें डाल करके और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। इसके बाद जो है ये जो हमने बॉल्स बनाई हुई है सारे बॉल्स को इसमें डाल देना है। तो जितना डालना है उतना ही मतलब इसमें डालें, बाकी ऐसे भी खा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर ज़्यादा नहीं डाली है, मतलब आधा ही डाली हुई है। तो इस तरह से सारे बॉल्स को अच्छे से हमें भून लेना है। इसके बाद जो है इसमें थोड़ा सा ऑरिगेनो डाल देंगे, लगभग आधा चम्मच, और यहाँ पर आधा चम्मच चाट मसाले का पाउडर डाल देंगे, जिससे कि एकदम से ये चटपटा सा लगता है खाने में। और थोड़ा सा धनिया पत्ता इसमें डाल देना है। तो इस तरह से डालने के बाद जो है इसको इसको जो है एक से दो मिनट तक हमें इसको मिक्स करते हुए अच्छे से भून लेना है। ज़्यादा देर इसको पकाना नहीं है क्योंकि सारी चीज़ें ऑलरेडी पकी हुई हैं। तो इस तरह से मिक्स हो चुका है, देखिए। तो एकदम से बढ़िया सा टेस्टी सा ये हमारा एकदम से नाश्ता जो है बन करके तैयार हुआ है। तो इस तरह से जब भी कुछ अलग और टेस्टी सा खाने का मन करे तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। बनाना भी बहुत आसान है और बहुत टेस्टी भी लगता है इस तरह से, तो ज़रूर ट्राई करिएगा। और रेसिपी अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.